सभी साथियों को नमस्कार। मैं अवधेश आप सबके लिए एक जानकारी बताना चाहता हूँ कि आजकल bijali meter लगाने के लिए एक DDA NOC की आवश्यकता पड़ती है। उस NOC के लाने के लिए हमें एक बीएसईएस से मेल करानी होती है। तो जब हम बीएसईएस में मेल कराते हैं तो बीएसईएस से मेल हो जाती है और हम फिर डीडीए ऑफिस में, वो कहते हैं डीडीए ऑफिस चले जाओ। तो डीडीए ऑफिस जब हम जाते हैं तो वहाँ कहते हैं यहाँ से मेल ही नहीं आई है, बीएसईएस जाओ। तो हम बार बार डीडीए ऑफिस और बीएसईएस के चक्कर काटते हैं। इस सब के लिए मैं एक आपको जानकारी बताता हूँ कि जिससे आपको ना डीडीए ऑफिस के चक्कर काटने हैं ना बीएसईएस के। आप अपने फ़ोन से ही DDA NOC के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए एक सिंपल सा प्रोसेस है। आप अपने प्ले स्टोर से पीएम उदय ऐप को डाउनलोड करें। पीएम उदय ऐप में अपना नाम, फादर नेम, अपना मदर नेम, प्रॉपर्टी पेपर का एड्रेस, खसरा नंबर और कितने गज की प्रॉपर्टी है उसको फिलअप करें। इसके बाद आपको DDA NOC में फिलअप कर देंगे, एक नंबर आएगा, उसको मैं बताता हूँ कैसे आप फिलअप करेंगे। वो छोटी छोटी जानकारी मैं आपको अभी इसी वीडियो में बताऊंगा, तो आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। मैं सारी प्रोसेस आपको एक एक करके सभी बताऊंगा। साथियों, मैंने जो पीएम उदय मोबाइल में डाउनलोड कर रखा है उस ऐप को खोल लेंगे। खोलने के बाद इस तरीके की थीम आएगी। इस थीम में देखिए नीचे की ओर लिखा हुआ है हमारे पास रजिस्ट्रेशन, तो हम इसको ओपन कर लेंगे रजिस्ट्रेशन को। फिर हमारे पास ये फॉर्म खुल जाएगा, इस फॉर्म को फिलअप करना है। देखिए इसमें पहला आएगा first name, middle name, last name. तो हमारे पास जो भी नाम है उस हिसाब से हम भर देंगे। किसी का नाम राम कुमार यादव तो राम कुमार यादव। फिर मेल है तो हम मेल पे ही सिलेक्ट रहने देंगे। यहाँ पर फादर नेम, जो उसके पिताजी का नाम है वो डाल देंगे हम जिसका भी फॉर्म भरेंगे। फिर मदर नेम, उसकी मम्मी का नाम। फिर यहाँ पे देखिए नीचे उसके आएगा हाउस नंबर या फ्लैट नंबर, जो हमारा हाउस नंबर या फ्लैट नंबर है हम वो डाल देंगे। फिर आएगा स्ट्रीट का ऑप्शन, स्ट्रीट में हम खसरा नंबर डालेंगे। यहाँ पर आएगा एक लास्ट में कॉलोनी, कॉलोनी का एड्रेस डाल देंगे जो भी है। फिर डिस्ट्रिक्ट, हमारा जो एड्रेस के हिसाब से, प्रॉपर्टी एड्रेस के हिसाब से जो डिस्ट्रिक्ट है वो डाल देंगे। फिर आएगा पिन कोड, तो जो पिन कोड है वो डाल देंगे। फिर ईमेल आईडी, ईमेल आईडी अगर अपनी है ठीक, नहीं तो घर में किसी की भी ईमेल आईडी डाल सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पर आएगा कॉलोनी का नाम, तो अगेन दोबारा से हमें यहाँ पे कॉलोनी का नाम डालना होगा।
कॉलोनी यहाँ पर हम सर्च करके निकाल लेंगे। जो भी हमारी कॉलोनी आएगी, नांगलोई जाट जो भी है, हम उसको भर देंगे। ये कोड अपने आप आ जाएगा, कॉलोनी के हिसाब से सिलेक्ट हो जाता है। फिर दोबारा से हमें यहाँ पे प्लॉट नंबर, खसरा नंबर, एरिया, हमारे कितने गज की प्रॉपर्टी है देखिए। तो हमें यहाँ पे प्रॉपर्टी जैसे गज में डालेंगे तो मीटर में अपने आप इसमें एक्सेप्ट कर लेता है, एक्सेप्ट कर लेगा। तो देखिए फिर इसके बाद आता है ऑप्शन मोबाइल नंबर डालने का। हम जैसे ही मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी आएगी उस मोबाइल नंबर पे। तो उस ओटीपी को हम इस ओटीपी वाले ऑप्शन में भर देंगे। इसके बाद ये कैप्चा है, इस कैप्चा को इस कैप्चा में जो इंटर कैप्चा लिखा हुआ है यहाँ पे फिलअप कर देंगे और सबमिट पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारा ये फॉर्म डीडीए में सबमिट हो जाएगा और एक यहाँ पर डीडीए का रिक्वेस्ट नंबर जनरेट हो जाएगा। दोस्तों रिक्वेस्ट नंबर के बाद हमारे पास एक प्रोसेस मेल करनी होती है। इसमें जो आएगा पटवारी वो मैप देगा, मैप लेकर के हम मेल करेंगे। तो मेरे सेकंड वीडियो में दोस्तों बने देखना ज़रूर, जिससे कि बीएसईएस और डीडीए को ज्वाइंट मेल कैसे करेंगे हम बताएंगे आपको। आप देखते रहिएगा। नमस्कार साथियों।